और फिर रात हो चुकी है और बादिस देखिये कितने जोरो से बारिस आ रही है कि यह हमारे गाउं की पानी की जो केनाल है वो भी अभी पर चुकी है और पानी अपी जा रहा है यहां से यह केनाल है और पानी इस तरफ जा रहा है हमारा करहना उस तरफ और अपी में और पापा जा रहे हैं हमारे खेत में मुंगफली को देखने के लिए इतनी बारिस है तो मुंगफली को देखने के लिए तो जाना ही पड़ता है जाना पड़ता है नहीं जाना चाहिए वहां मुंगफली की सहालत में होगी वह देखने के लिए वहां से बहुत चल्दी से पानी जा रहा है इस तरफ पानी जा रहा है ज्यादाधर के लेशन अधैस जाना ही जाना है जह हम रहा है जाना है के लिएम घपर तो मुंग भानी जाना है वहां जाना है कर रहां से बहा है यह है हमारी मुंफली बहुत ही अच्छी है और आज भी कुवे में पानी जाई रहा है यह हमारा कुवा है उसमें जितना भी पानी जाई है लेकिन यह पूरा भरता ही नहीं है पानी का संग्रफ बहुत ही अच्छी तरह से करता है वरना तो कई कुवे थोड़ी से पानी उसमें गया और वो कुवा भर जाता है उपर तक लेकिन यह हमारा कुवा मैंने कभी तक नहीं जेखा कि वहां तक पानी पहुंचाओ यहां तक पानी पर है यहां से आगे जो पूरा खेत है ने वहां तक कुवा रिचार्ज ही हो रहा है मुंगफली का कलर जेंज हो गया है और भी हमारी मुंगफली को तीन महीने हुए है आज तीन महीने पुरे हुए है और वहां पे पत्थर निकालने की ख़दान है वहां पे पानी जा रहा है खेत में से यह मेरे चाजा का खेत है उसका पानी जा रहा है यहां से और यह ख़दान तो पुरी भर चुकी है बहुत ज्यादा पानी है इसमें अभी रात हो चुकी है और बाद इस तो रूपने का नाम ही नहीं ले रही है और भी बिजली भी नहीं है इसलिए यह बैटरी से वह लोग बना रहा हूं लगादार दो गंटे से अपिस्टार्ट है देखाना बिजली कैसा है चमके अज यह अमरा पानी का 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 है वह भी बर जाएगा अज़िए पानी का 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 है वह भी बर जाएगा